Art and culture में हम एक कदम और आगे बढ़ते हैं। हम Performing Arts कर रहे थे, that is music, dance and drama. हमने एन आई ओ एस की किताब के चैप्टर के अकॉर्डिंग ड्रामा भी कंप्लीट कर लिया। Music और, अ, Dance तो हमने बहुत डिटेल में कवर किया डिफरेंट बुक्स के वाया। ड्रामा भी एन आई ओ एस की किताब के मुताबिक पूरा हुआ। फिर हमने आपसे ये कहा था कि अब हम इसकी आगे डिटेलिंग करेंगे। आज उस डिटेलिंग का लेक्चर स्टार्ट हो गया। नाम मैंने डायरेक्टली, अब मैंने Performing Arts लिखना बंद कर दिया क्योंकि अब ये स्थापित ही है कि हम वही कर रहे हैं, ये इट इज़ एस्टेब्लिश्ड। सो नाम है इंडियन थिएटर एंड सिनेमा। हम इस हिसाब से चीज़ों को लेकर के चलेंगे। सत्यजीत रे ये मानते थे कि सिनेमा एक ऐसा मीडियम है जो किसी भी व्यक्ति के विचारों की जो वो इंटीमेसीज है उसको कैप्चर करता है, उसको रिफ्लेक्ट करता है, उसको दिखाता है दुनिया को। मतलब आप किसी को हीरो क्यों बना देते हैं, आप हीरोइन क्यों बना देते हैं किसी को, मतलब आपको वो किरदार क्यों जचने लगते हैं? आप जो अपनी गहराइयों में अपने लिए सोचते हैं या अपने सराउंडिंग में जैसा हो ऐसा सोचते हैं, सिनेमा में जब वो होता दिखता है आप उनसे जुड़ते हैं। आपके दिमाग में जो रोमांच भरा है, जो रोमांस भरा है, जो आप शायद अपनी, अ, प्रैक्टिकल जो आपकी लाइफ है उसमें नहीं कर पा रहे, सिनेमा के पर्दे पर जब वो दिखता है आप तालियाँ बजाते हैं। रिश्तों की जो खूबसूरती है, जो उनमें तनाव है, जो सौहार्द है, यानी कि जो हार्मनी रिलेशंस में होती है, जो भी उनके अपने टेंशन्स एंड स्ट्रेसेस हैं, वो शायद हम आपसी बातचीत से उतनी चर्चा ना कर पाएँ, लेकिन सिनेमा में जब वो दिखते हैं तो हमें अपनी ओर खींचते हैं। तो सचे-, सत्यजीत रे इसी विचार की बात करते थे। हो सकता है कि आप हर रोज़ अपने सराउंडिंग में कई तरह की जाति प्रथाओं से, कई तरह के, अ, प्रतिबंधों से जूझ रहे हों, लेकिन शायद वो विचार आपके ही दिमाग के हों, आपके अंदर ही हों, बाहर ना आते हों। शायद ऐसा एटमॉस्फेयर नहीं है कि वो बाहर आ सकें, लोग एक्सेप्ट नहीं करेंगे। सिनेमा एक तरीका है आपके भीतर के इन इंटीमेट थॉट को कैप्चर करके आपके सामने प्रेजेंट करने का। तो इसलिए वो ये मानते थे कि समाज में मानव मस्तिष्क की सबसे भीतरी परतों को यदि कोई छूता है तो वो सिनेमा है। ड्रामा ऐसा कर सकता है। ओके, तो इसी नोट पर हम आगे बढ़ते हैं, उन चीज़ों को समझते हैं। तो नेचुरल सी बात है, टॉपिक की बिगनिंग वही है कि ओरिजिन की बात अगर हम करें तो हमने ये तो पढ़ लिया था पिछले लेक्चर में कि ओरिजिन वेदों से ही हमें मिलता है। तो यहाँ पर चीज़ आती है कि earliest reference to Sanskrit drama is found in the works of Panini.
ठीक है, ड्रामा कब से आया है वो एक अलग बात है, वो एक अलग बात है। अर्लीस्ट रेफरेंस ड्रामा का जिसमें मिल रहा है वो पाणिनि की अष्टाध्यायी में मिल रहा है, जो कि फोर्थ फिफ्थ सेंचुरी बीसीई के समय का है। मतलब हम यहाँ रेफरेंस की बात कर रहे हैं। आई बात समझ में कि हमारे पास अगर कोई एविडेंसेस आते हैं तो उन एविडेंसेस में सबसे पहला जिक्र कहाँ मिल रहा है, वो यहाँ मिल रहा है। वो ये वो क्या बता रहा है कि ये कब उदय हुआ वो बात नहीं हो रही अभी। जैसे हो सकता है आपको सबसे पहला जिक्र पाणिनि की राइटिंग्स में मिले और उस जिक्र में ये बताया गया हो कि ये प्रथा ड्रामा की या थिएटर की वैदिक काल से है। तो बात को समझ पाए ना, मैं दोनों बातों में फ़र्क समझा पाया? क्योंकि पिछले लेक्चर में हम पढ़ रहे हैं तो हम उसे ट्रेस कर रहे थे, तो जब हमने ट्रेस किया तो उसकी जड़ें पुरानी हैं। लेकिन आज के लेक्चर में हम ये देख रहे हैं कि हमें ट्रेसेस मिल किस टेक्स्ट में रहे हैं। वो पाणिनि से बात हुई है शुरू। ओके, तो earliest reference to Sanskrit drama is found in the works of Panini fourth to fifth century BC ही, और इनके बाद फिर पतंजलि के महाभाष्य में somewhere around second century BCE, और भरत मुनि का नाट्यशास्त्र तो आप जानते ही हैं जिसने ड्रामा के बारे में लेबोरेटिवली बात की है, हमने उसके बारे में डिस्कशन कर ली है, वो मैं रिपीट नहीं कर रहा। नाट्यशास्त्र में एक, एक चीज़ जो हमने नहीं करी वो आप समझिए कि Bharata's Natyashastra identifies ten types of dramas और द रूपक्स। वो दस तरह के ड्रामास को आइडेंटिफाई करता है जिनमें एक्ट वन टू एक्ट टेन तक हो सकते हैं, एक्ट वन प्लेस से लेके एक्ट टेन प्लेस हो सकते हैं। जैसे कोई भी एक ड्रामा है, कोई भी एक थिएटर परफॉर्मेंस है, उसमें दो एक्ट, तीन एक्ट, पांच एक्ट, कितने एक्ट होंगे उसमें, तो one act to ten act plays हो सकते हैं। दस तरह के ड्रामाज आइडेंटिफाई किए गए हैं और वो कौन से हैं? नाटका, नाटक, प्रकरण, जिसे हम कहते हैं सारा प्रकरण सुनाइए, क्या ऐसे ही वर्ड सुना होगा ना कि क्या प्रकरण हुआ आपके साथ, बताइए तो सही, ऐसा कह देते हैं हम आज की डेट में। सो नाटक, प्रकरण, समवक्र, इथमाग्र, धीमा, व्ययोग, व्ययोग, अंक, प्र, प्रहसन, भान, वित्थि। ओके, भाना यानी कि पाना, की पाना वर्त्य। ओके, सुना होगा ये शब्द आपने। सो नाटक, प्रकरण, समवक्र, इथमाग्र, धीमा, व्ययोग, अंक, प्रहसन, भाना, विथि, ये दस तरह के ड्रामास आइडेंटिफाई किए गए हैं नाट्यशास्त्र के द्वारा। ठीक है करणदीप, एंजॉय, गुड।
नाटकास क्या होते हैं बेसिकली और प्रकरणा क्या होते हैं, इनके अंतर समझिए। तो नाटकास बेस्ड ऑन द एपिक्स और एपिक मटीरियल्स, तो ये अधिकतर एपिक्स पर बेस्ड हैं, जैसे कि रामायण, महाभारत, इन एपिक्स पर बेस्ड होंगे नाटका। ओके, आप कोई भी एपिसोड उठा लीजिए, अर्जुन का उठा लीजिए, सीता का स्वयंवर उठा लीजिए, या फिर वनवास उठा लीजिए पांडवों का, या फिर कुरुक्षेत्र का युद्ध, मतलब कुछ भी पर एपिक्स बेस्ड रहते हैं नाटकास। लेकिन वही प्रकरणास क्या होते हैं? प्रकरण ऑथर्स ओन क्रिएशन, ऑथर की अपनी क्रिएशन होते हैं प्रकरण। ओके, सो अब बहुत सी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, अब बहुत से प्रकरण आएंगे जो ऑथर की खुद की क्रिएशन है, होते हैं ना बहुत सी चीज़ें। आज आज की डेट में हम ये बड़ा ईजिली कह देते हैं कि ये कौन सी मूवी है, जो मूवीज़ ख़ास तौर पर हिस्ट्री पर बेस्ड हैं या किन्हीं एपिक्स पर बेस्ड हैं, तो हम उन्हें क्या कह देते हैं?
जेनर
हैं?
कौन सा जेनर की है?
अब बताओ बेटा, ये पीरियोडिक फिल्म है, हम आसानी से कह देते हैं ना, लेकिन दूसरी तरफ हम ये वर्ड यूज़ नहीं कर सकते उसके लिए, तो वो हम ये मान लेते हैं कि ये काल्पनिक है, ऑथर की अपनी क्रिएशन है। ये शब्द बड़ा आसान है ना वो, लेकिन दूसरी वो है वो हम काल्पनिक नहीं कह सकते। उसमें ये कह दिया जाता है कि चीज़ों को अच्छे से समझाने के लिए कुछ चीज़ें उपयोग की गई हैं जो शायद कंफर्म ना करती हों, उसे अन्यथा ना लिया जाए। ओके, ऐसा डिस्क्लेमर आ जाता है। सो, हम ये अक्सर सुनते हैं कि एक पीरियोडिक फिल्म आने वाली है आने वाले समय में, जैसे कि शाहरुख खान की मूवी थी अशोका, उसमें अशोका की जगह नाम अशोका ही जो लिखा गया वो इशारा करता था कि ये फिक्शन नहीं है, ये एक पीरियोडिक फिल्म है। ओके, आज तो कहते हैं, उस समय के हिसाब से अगर हम देखें तो जैसे नाटकास they are based on the epics and the prakarana that is author's own creation. Done, चलिए very good. So as per Bharat, Bharat कैसे देखते हैं अपने हीरो को, मतलब जो सेंट्रल कैरेक्टर है उसको भारत कैसे इमेजिन करते हैं, उसको समझिए जरा। ये समझना जरूरी है क्योंकि इससे डाइवर्ट हो जाएंगे थोड़ा। भाषा, भास के बारे में मैंने बताया आपको, वो थोड़ा अलग होंगे भारत के विचारों से। लेकिन भास के बाद कालिदास आएंगे और कालिदास और उनके बाद के सारे ड्रामेटिस्ट पूरी तरह से कंफर्म होते दिखेंगे नाट्यशास्त्र के विचारों से। ओके, तो ऑथर कैसे दे, आ, ना आ, क्या कहते हैं उनको, भारत कैसे देखते हैं, वो कहते हैं कि the central character in the Natakas was to be virtuous, of striking abilities, glorious and preserver of the dharma and the Vedas.
सेंट्रल कैरेक्टर ऐसा ही शोध किया जाएगा, धर्म की रक्षा करने वाला, वेदों की रक्षा करने वाला, धर्म के नियमों की रक्षा करने वाला। ग्लोरियस होगा वो, ऑलवेज आपको फील होगा। जाइए कोई भी नाटक निकालिए, उसका कैरेक्टर देख लीजिए, आपको यही नजर आएगा, वेरी ग्लोरियस। बहुत सी एबिलिटीज़ हैं उसमें चीज़ों को मैनेज करने की, और वो गुणवत्ता से भरा होगा, वर्चुअस होगा, क्वालिटीज़ होंगी। इसी तरह से चीज़ें बड़ी हुई। महाभारत के सभी कैरेक्टर आप देख लीजिए, भीष्म का कैरेक्टर देख लीजिए, कितना लार्जर देन लाइफ रहता है। कृष्ण का कैरेक्टर कितना लार्जर देन लाइफ दिखाया गया है। तो सभी कैरेक्टर इस तरह से दिखाए जाते हैं। ओके, दूसरी तरफ जो प्रकरण होता है उसमें क्या कहा जाता है कि while in the prakarana the character could have all sorts of vrittis, that is attributes, कि भाई उसमें हर तरह के एट्रीब्यूट हो सकते हैं। आई बात समझ में? बस ज़रूरी नहीं है कि ज-, वो कि, कि, जैसे आपको वर्चुअस लग रहा है वैसा ही वर्चुअस हो उसमें। Can be of any type of attributes. Attributes तो कुछ भी हो सकते हैं। आप, अ, अक्सर हमारे सिनेमा में ये समस्या नहीं रही कि, अ, हीरो को इस बात की बहुत ज़्यादा चिंता रहती थी कि उसे नेगेटिव रोल नहीं करना। आप अक्सर देखें तो लंबे समय तक हमारे, अ, सिनेमा के इतिहास की मैं बात कर लेता हूँ, ये बहुत सेटल्ड था, ये बहुत क्लियर था कि हीरो क्या रोल करेगा। किसी भी सेंस में वो लास्ट टू लास्ट भी एंड तक नेगेटिव साउंड नहीं होना चाहिए। अगर कुछ कर दिया है उसने ऐसा तो उसकी जस्टिफिकेशन टाइमली प्रेजेंट हो जानी चाहिए मूवी के अंदर ही कि ये अगर उसने किया तो क्यों किया। इवन आप ये भी देखेंगे कि जैसे सत्ते पे सत्ता मूवी में अमिताभ बच्चन का ही डबल रोल दिखाया गया है, तो जो डबल रोल में जो दूसरा वाला है वो दिखाया गया है नेगेटिव, लेकिन ओवरऑल तो दुनिया के सामने अमिताभ ही प्रोजेक्ट हो रहा है। उसमें भी उसका कोई एक साइड ऐसी दिखा दी गई जिससे लगे कि भाई वो जस्टिफाइड है। जैसे जय और वीरू शोले के, कैन यू इमेजिन 1975 की फिल्म है शोले, और मुझे जहाँ तक याद पड़ता है अगस्त 1975 की इसकी रिलीज़ रही थी, क्योंकि इमरजेंसी का काल था वो, तब के समय में ये आती है और पूरी दुनिया पे छाती, लंबे समय तक चली। तो शोले में अब जय और वीरू है कौन? जेल में रहते हैं, चोरी करते हैं, ठग हैं, ब्लफ हैं, ब्लफ मास्टर्स, लेकिन स्टिल हीरोज ही प्रोजेक्ट हुए, क्योंकि चौधरी साहब के लिए एक कॉज ऐसा फुलफिल कर रहे हैं वो, जिसमें वो गब्बर को पकड़ रहे हैं, है कि नहीं? तो एट द एंड दोनों की इमेज क्या प्रोजेक्ट हुई मूवी के अंदर? दे वर हीरोज। वो शुरुआत में क्या करते हैं, क्या कामकाज करते हैं, क्या ब्लफ करते हैं, आप सब भूल गए। अ, जो डायरेक्टर्स मिस्टर सिप्पी, वो कामयाब हो गए इस बात को समझाने में आपको कि they are ultimately the heroes. तो ये चीज़ रही है, चाहे कोई दौर में भी आ जाइए आप, नाइनटीन सेवेंटीज़, एटीज़, नाइन्टीज़, तो that was a very big challenge. तो उसमें भी आप देखेंगे बाजीगर में, अ, देयर वाज, अ, शाहरुख खान, तो शाहरुख खान ने नेगेटिव रोल प्ले किया है, ऐसा हम मान रहे हैं। लेकिन अगर आप सेंट्रल थीम मूवी का देखें तो बहुत ज़्यादा मेहनत लगी डॉक्टर डायरेक्टर्स की अब्बास मस्तान की कि वो ये प्रोजेक्ट कर पाए कि बचपन में उसके साथ कितनी एट्रॉसिटीज़ हुई थी, वो कैसी लाइफ से गुजरा है जिसने उसे इस तरह का बना दिया है। अदरवाइज़ वो ऐसा था ही नहीं। तो आप देखें कि अच्छा खासा उसका मूवी का सेक्शन डिवोट होता है इसको ये बताने के लिए कि शाहरुख किस किस एट्रॉसिटी से गुजरा है बचपन में, उसकी माँ के साथ क्या हुआ, पिता को कैसे मारा गया, उसकी बहन के साथ क्या हुआ, सारा कुछ। फिर ऑडियंस पहले दिन से ही उसके साथ जस्टिफाइड चल रही है मूवी के अंदर कि अब तू जो करेगा वाजिब बनता है कर। तो ये चीज़ें हुआ करती थी। आपसे मैं सवाल पूछता हूँ, आप बता दीजिए नेगेटिव कोई भी रोल किसी का भी, जस्ट जिसमें ये दिखाने की कोशिश ना की हो जो कि सर्टेन ग्राउंड ऑफ पॉजिटिविटी भी है इसमें, दिखा दीजिए। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जो नेगेटिव रोल्स प्ले होते रहे थे, प्रेम चोपड़ा, कभी डायरेक्टर ने बॉदर किया इस चीज़ को दिखाने के लिए कि उसकी भी अपनी एक कहानी हो सकती है, बट वो बुरा है मतलब तो बुरा है। क्या है कि परेशान करता है, औरतों को उठा लेता है, शराब पीता है, कुछ भी करता है, गलत आदमी है, स्मगलर है। प्राण, प्राण के जो रोल हुआ करते थे, अमरीश पुरी, क्यों गुलशन ग्रोवर, मतलब कभी बॉदर किया डायरेक्टर ने दिखाने के लिए कि ऐसा क्यों बना? लेकिन हीरो अगर कुछ ऐसा कर रहा है, डायरेक्टर पर पूरी बाउंडेशन होती थी कि पहले जस्टिफाई करो कि ऐसा क्यों करवा रहे हो। दीवार मूवी क्लासिकल एग्जाम्पल है, अमिताभ बच्चन उसमें नेगेटिव रोल में चले ही गए एक तरह से, वो स्मगलिंग के काम काज में आ गए, वो इलिसिट मीन्स से पैसे कमा रहे हैं। शशि कपूर उनसे लड़ रहे हैं ना, उन्हीं के सके भाई, कि भाई तुम साइन करते हो कि नहीं, तो उसमें भी पूरा दिखाया गया है कि अमिताभ ऐसा क्यों बना। पहले उसके पिता के साथ एट्रोसिटीज़ हुई, फिर माँ ने ऐसी मेहनत की, फिर वो ये, तो वो लास्ट में भी डायरेक्टर ने किसके पक्ष में मूवी को डाइवर्ट किया कि अमिताभ उसे कह रहा है कि जाओ पहले उनसे साइन लेकर के आओ जिसने मेरे हाथ पर ये लिख दिया कि मेरा बाप चोर है, जाओ पहले उससे लेकर के आओ जिसने मेरी माँ से उस बिल्डिंग के तहत ऐसे ऐसे काम करा। मतलब ऑडियंस आंखों में आंसू और पूरा लेके भर गई कि इसको जेल में डालेगा, बेवकूफ़, बदतमीज, अपने भाई को जिसने तुझे इस लायक बनाया। तो दैट इज़ द ड्यूटी. तो ये कोई नई विचार नहीं है, हमारी संस्कृति में ये है, भारत के नाट्य शास्त्र के कल्पना से ये आ रहा है कि जो सेंट्रल कैरेक्टर है वो ग्लोरियस ही होना चाहिए, वो ऑलवेज वर्चुअस ही होना चाहिए, उसमें ऐसी एबिलिटीज होनी चाहिए कि गलत को सही कर देता है। अमिताभ बच्चन की फिल्म अजूबा, आप कह रहे होंगे ये फिल्में कौन सी दिखा रहे हैं, किधर किधर के एग्जाम्पल दे रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं। आज की डेट में आप आ जाइए, इवन यहाँ भी डायरेक्टर ने एक पॉजिटिव साइड डालनी चाहिए मिर्ज़ापुर में मुन्ना भैया के अंदर कि उसने उस आदमी को तब नहीं मारा जब उसने उसके बाप को गाली दी, जब उसने उसको गाली दी, जब उसने उसके खानदान को, उसने जब उसके नाना को गाली दी उसने तब गोली मार दी कि मम्मी हमारी डिसेंट फैमिली से थी, समझ आई, माँ के बारे में कुछ मत बोलना। मतलब ये दिखाया कि माँ को लेके टचिंग है, मतलब बाप ने बचपन से थोड़ा भेदभाव रखा है, फिर बाप ने एक शादी भी कर ली, मुन्ना डिस्टर्ब्ड है।
या फिर मुन्ना की जो लवर है वो चली गई उधर दूसरे के साथ, तो इस वजह से भी मुन्ना को प्रॉब्लम है। मतलब दिखाया इनफ ग्राउंड वहाँ भी दे दी गई है कि मुन्ना इतना गलत आदमी तो है नहीं, मुन्ना वही कर रहा है जो कल्चरल सेटिंग है वहाँ की। और दूसरी तरफ वो जो दोनों लड़के हैं उनके क्रिमिनल बनने के पीछे की भी पूरी ग्राउंड दे दी गई वहाँ पर। लास्ट मोमेंट तक आप उनसे भी नहीं प्रॉब्लम फील कर पाए कि आपको दिखा कि वो ना करते वैसा तो फिर वैसा क्या हो जाता। तो प्लीज़ जितनी भी लेटेस्ट से लेटेस्ट भी वेब सीरीजेस हैं उनमें भी अगर आप एक व्यू पॉइंट से देख रहे हैं उन्हें तो आपको समझ आ जाएगा कि ये चीज़ स्टिल एग्जिस्ट करती है, ये चीज़ स्टिल एग्जिस्ट करती है कि जो सेंट्रल कैरेक्टर्स हैं वो हमें किस मैनर में दिखाने, क्योंकि समाज स्वीकार नहीं करता है। ओके, भीतर, क्योंकि वर्चुअस चीज़ें एक्सेप्टेबल हैं, वो चाहे कब किस स्टेज में जाके वर्चुअस हुई मैटर नहीं करती, but at the end you have to be virtuous. Okay, ये चीज़ शायद आप हमें तंग करती हो कि बहुत सारे ऐसे हमारे देश में एक से एक व्यक्तित्व हुए हैं जिन्होंने अपने पुरुषार्थ से, पुरुषार्थ से अपने लिए फेम काउंट किया, लेकिन शायद हम उनके साथ जुड़ा कोई भी प्रोफेशन आज एक्सेप्ट नहीं कर सकते क्योंकि शायद वो नॉन ग्लोरियस है। और इसको लेकर के देश भर में बहुत सी कंट्रोवर्सीज बहुत बार हुई हैं। मतलब ये इतना हावी है हमारी संस्कृति के दिमाग पर कि अगर कोई आज ग्लोरियस है तो होलसम ग्लोरियस प्रोजेक्ट करना है बिगिनिंग से एंड तक। ये नहीं है कि उसने एक पॉइंट पे ग्लोरी अचीव की। ओके, चलिए चलें आगे, समझें तो चलिए। सो बेस्ड, uh, कहाँ चला गया, हाँ, तो ये मानते थे नाटक जो है उसमें जो सेंट्रल कैरेक्टर है वर्चुअस है, स्ट्राइकिंग एबिलिटीज है, glorious and preserver of the dharma and the Vedas है। और जो प्रकरण है उसमें character could have all sorts of vrittis, that is the attribute, हर तरह के एट्रीब्यूट्स उसके हो सकते हैं। वो ज़्यादा बॉदर नहीं कर रहा है कि वो भाई इस तरह से पॉजिटिव ही दिखे, जो भी एट्रीब्यूट्स एक आम आदमी के होते हैं वो हो सकते हैं। Indian theatre through the ages, अब थोड़ा इस ओर से देखें, हम थोड़ा इसका, इसको ट्रेस करें इस तरफ से, तो उसमें क्या आता है। सबसे पहले यहाँ पर लिखा गया है the pre historic and Harappan period, the pre historic and Harappan period. अब ऑथर ने इसे pre historic and Harappan period में रखा है, आप कंफ्यूज मत होइएगा, मैं थोड़ा समझा देता हूँ आपको। इसमें लिखा है द सीता बेंगरा या बेंगड़ा या बेंगा, सीता बेंगा या बेंगड़ा, तो Sita Bengda and Jogi Mada caves in Chhattisgarh, Chhattisgarh के उत्तरी रामगढ़ हिल्स में ये केव है जोगी माड़ा की गुफा, सीता बेंगड़ा और Jogi Mada caves. So some of the oldest amphitheatres discovered anywhere, मतलब यहाँ पर इन गुफाओं में आपको मागधी भाषा में ब्रह्मी स्क्रिप्ट में नॉन रिलीजियस इंस्क्रिप्शंस मिलेंगी।
अब उनको लेकर के डिस्प्यूट्स हैं कि वो क्या हैं। एक मत ये मानता है कि वो लव और लवर और बिलवड के बीच की जो अपनी वार्तालाप है, जो संदेश है का दूसरे के प्रति, वो अंकित किया गया है कि it is the conversation between the lovers, that graffiti is a conversation between the lovers. लेकिन दूसरी तरफ दूसरा मत ये मानता है कि ये एक कोई एक डांसर रही होगी और उसके साथ कोई एक स्कल्प स्कल्पटरिस्ट रहा होगा जिन्होंने आम जनता के सामने अपना जो भी कार्यक्रम है प्रस्तुत करने के लिए इस चीज़ को इंस्क्राइब किया और इस गुफा को बनाया है, तैयार किया है। ऐसा सा कोई कॉम्बिनेशन नज़र आता है। लेकिन ओवरऑल आप एक बात समझ लीजिए कि these caves are important. Jogimara cave, Sita Bengra cave, तो नाम सीता बेंगड़ा से ये पड़ता है कि यहाँ पर कभी राम, लक्ष्मण और सीता अपने एग्जाइल के बिगनिंग फेज में आए थे। और अगर ये फैक्ट के हिसाब से अगर जहाँ जहाँ जाएँ तो ऑथर ने बिल्कुल सही लिखा है प्री हड़प्पन पीरियड और प्री हिस्टोरिक, क्योंकि वो ये बता रहे हैं कि जो राम हैं उनका समय समवेयर अराउंड 5000 बीसी है, तो वो तो फिर पहले ही आए हैं, अगर वो आए हैं वहाँ पर तो, है कि नहीं? तो फिर ये प्री हिस्टोरिक ही हुआ। It is somewhere around the stone and the metal phase, that the chalcolithic phase, और हो सकता है उसकी उनकी एंटिक्विटीज इससे भी पुरानी हो, तो इसलिए फिर इसको प्री हिस्टोरिक में रख लिया है, हड़प्पन पीरियड के अराउंड का रख लिया गया है। ओके, आपको फैक्ट इतना पता होना चाहिए कि अगर आज की डेट में आप कहीं पढ़ते हैं तो ये बताया जाता है कि थर्ड से फर्स्ट सेंचुरी के थर्ड से फर्स्ट सेंचुरी बीसी के अराउंड की इसमें जो पेंटिंग्स मिलती हैं वो कलर्ड फ्रेस्कोज हैं और वो एशियन रीजन में ओल्डेस्ट कलर्ड फ्रेस्कोज हैं जो यहाँ जोगीमाड़ा सीता बेंगड़ा गुफा में मिलती हैं छत्तीसगढ़ के उत्तरी रामगढ़ पहाड़ियों में। डन है भाई, पुता गांव है ये, छत्तीसगढ़ का कौन सा गांव है? पुता गांव है। तो ये ओल्डेस्ट है, ये पहली बात। दूसरी एक और स्ट्राइकिंग चीज़ है कि इसमें पहली बार पहली बार गुफा की इंस्क्रिप्शन में देवदासी शब्द मिलता है पहली बार। लेकिन नेचुरली वो देवदासी शब्द उस फॉर्म में नहीं मिलता जैसे देवदासियां बाद में इमेजिन हुई हैं, क्योंकि यहाँ पर अभी टेम्पल कॉन्सेप्ट नज़र नहीं आ रहा है इस दौर में। ओके, तो कई मायनों में ये गुफाएं ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। ऐसा माना जाता है कि वो इंस्क्रिप्शन एक लवर ने अपनी बिलवड के लिए इंस्क्राइब कराई थी। लवर लवर कौन थे? देवदत्त। और बिलवड कौन थी उनकी? सुतनुका। तो देवदत्त ने सुतनुका के लिए वो इंस्क्राइब कराई हैं, ऐसा कहा जाता है। तो देवदत्त एंड सुतनुका से जुड़ी हुई ये गुफाएं भी हैं।
लेकिन ये माना जाता है कि ये गुफाएँ एक समय के थिएटर्स हुआ करते थे, they were the theatre places. और यहाँ पर मंचन होता था चीज़ों का, मतलब ड्रामास परफॉर्म किए जाते थे, प्लेज परफॉर्म किए जाते थे, they were the theatre places. तो इसलिए इन्हें विश्व के one of the oldest amphitheatre places माना गया है। ये गुफाएँ आधी नेचुरल हैं और आधी स्कल्प्टेड हैं, आधी नेचुरल आधी बनाई गई हैं। ठीक हो बेटा, फाइन, ओके। कोई समस्या आ रही है? शायद ज़्यादा फैक्ट हो गए हैं। हम्म? फैक्ट बड़े आसान हैं कि थर्ड सेंचुरी से फर्स्ट सेंचुरी बीसी के अराउंड की हमें कलर्ड पेंटिंग्स मिल रही हैं जो वन ऑफ द ओल्डेस्ट नहीं, वो एशिया की ओल्डेस्ट फ्रेस्कोज मानी जा रही हैं कलर्ड। एक तो ये बात जुड़ी है इस गुफाओं से, मैं थोड़ी गुफा की जानकारी दे रहा था आपको। ये पुता गांव में है, जोगीमाड़ा, सॉरी रामगढ़ पहाड़ियों पर, छत्तीसगढ़ के उत्तरी क्षेत्र। इतनी बात हो गई क्लियर। अच्छा, अगली कहानी ये है कि ऐसा माना जाता है, ये लोगों का मत है, आस्था है कि यहाँ पर राम, लक्ष्मण और सीता एग्जाइल के दौर में शुरुआती समय में आए थे। गुफाएं हैं तो बहुत पुरानी ही हिस्ट्री मानी जाती है गुफाओं की, और ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर इंस्क्रिप्शंस हैं जो इंस्क्रिप्शंस मागधी में होंगी और ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखी गई हैं, और मेजॉरली इस दौर में इंस्क्रिप्शंस रिलीजियस होती थी। ये यूनिक हैं क्योंकि ये नॉन रिलीजियस इंस्क्रिप्शंस हैं। ये देवदत्त की सुतनुका के लिए अपनी प्रेम की अभिव्यक्ति भी मानी गई है। ऐसा माना गया है कि ये गुफाएं इस्तेमाल होती रही हैं as an theatre, as a theatre, और यहाँ पर परफॉर्मेंसेस दी जाती थी। कुछ लोग मानते हैं कि ये थिएटर्स नहीं थे, ये इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग रूट्स पर फॉल करने वाले धर्मशालाएं थीं, लोग यहाँ रुका करते थे, लेकिन यहाँ पर थिएटर वाला मत ही सपोर्ट किया गया है। ओके जी, बस इतनी सी कहानी थी, दैट्स ऑल। कि भारत में जो ड्रामाज हैं उनका थिएटर का इतिहास बहुत पुराना है। जब इसकी बात आएगी तो जोगीमाड़ा की गुफाएं आएंगी, जब इसकी बात आएगी तो सीता बेंगा की गुफाएं आएंगी। बस आप इतना याद रख लेना मेरे बच्चों, एम सी क्यूब में, एम सी क्यूब कह रहा हूँ, एम सी क्यूज़ में पूरी सफलता हासिल कर लोगे। इतनी कहानी इसलिए सुना दी। ओके, आगे बढ़ें, चलिए गुड। अब कहानी आता तो लिखा है Sita Bengada and Jogimara caves in Chhattisgarh, some of the oldest amphitheatres discovered anywhere. Next one, हम सीधे जंप करते हैं यहाँ से वैदिक पीरियड में। सो वैदिक पीरियड के दौरान, दैट वैदिक काल, उस दौरान हम जो जिन प्लेज और ड्रामास का जिक्र सुनते हैं उसमें देखा जाता है कि जो एलीट कैरेक्टर्स हैं वो संस्कृत बोलते देखे गए हैं और जो आम जनमानस के कैरेक्टर हैं उन्हें प्राकृत बोलने की अनुमति है। इवन आम जनमानस में अगर आप एक विदूषक भी हैं, if you are a vidushaka, you are intellectual person, you are a jester, तो, तो भी आप प्राकृत ही बोल रहे हैं।
So elite characters in classical theatre, so it's I am talking about the classical theatre which I am going to elaborate, अभी थोड़ी देर में elaborate करूंगा। So elite characters in classical theatre would speak Sanskrit, but the common man characters including the Vidushak, that is jester, would speak Prakrit. ये अंतर नज़र आना शुरू हो गया है। आगे श्रमणा एंड यवना पीरियड है। श्रमणास का काल 600 BC ऑनवर्ड, यानी कि Shramana traditions, the Ajivikas, the Buddhist, the Jainist, ये सारे। और इसी समय में आप देखेंगे अरब, सॉरी पर्शियंस आएंगे 500 550 BC के अराउंड। और आगे जाकर के इसी समय में आप देखेंगे the Greeks, Yavanas, particularly Indo Greeks, तो इसलिए इसे श्रमणा यवना पीरियड कह दिया गया है। तो श्रमणा यवना पीरियड की बात यह है कि प्रिंस देवदत्त, अब आगे कहानी थर्ड सेंचुरी से फर्स्ट सेंचुरी बीसी वाली। So Prince Devadatta made rock cut caves for his lover Sutanuka with poems on the walls written in Brahmi script. Caves मैंने आपको दिखा दी है, बता दी है। ओके, क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट किधर गया? The Yavanas introduced theatre curtains in India. The